Good morning all of you. BSc part second paper third physical chemistry के चैप्टर Phase Equilibrium की हमने अभी तक ऑफलाइन में स्टडी की, उसके कंटिन्यूस में हम आज स्टडी कर रहे हैं हेनरी का नियम। सबसे पहले हम बात करते हैं कि हेनरी का नियम होता क्या है। अ, गैसों की विलेयता पर दाब के प्रभाव को दर्शाने वाला एक नियम, नियम है जिसे हमने कहा हेनरी का नियम। वो क्या बताता है? वो बताता है कि गैसों की प्रकृति व अन्य गुणों की भांति विलेयता भी दाब से अत्यधिक प्रभावित होती है। यानी जो गैस घुली हुई है उस पर दाब का भी प्रभाव होता है, जिसे 1803 में, अ, सब सर्वप्रथम विलियम हेनरी ने विभिन्न गैसों की विलेयता पर दाब के प्रभाव का अध्ययन किया और उनमें एक क्वांटिटेटिव रिलेशन दिया, जिसे उन्हीं के नाम से हेनरी का नियम कहा जाता है। इस नियम के अकॉर्डिंग हम इसे डिफाइन कर सकते हैं कि स्थिर दाब पर, स्थिर ताप पर किसी विलायक के इकाई आयतन में गैस में घुली हुई मात्रा उस द्रव की सतह पर साम्यावस्था पर उस गैस द्वारा लगाए गए दाब के समानुपाती होता है। कहने का तात्पर्य बच्चों ये है कि मान लिया हमने कोई हमारे पास सॉल्वेंट है या हमने विलायक लिया है, उसमें ये हमारे पास इसमें सॉल्वेंट, सॉल्वेंट है, उसमें कोई गैस घुली हुई है और उस द्रव की सतह पर, द्रव की सतह पर गैस द्वारा लगाए गए दाब के समानुपाती होता है। जब किसी द्रव में कोई गैस घुली होती है तो वह सतह की गैस के साथ निम्न प्रकार साम्यावस्था में रहती है। गैस है, अ, जो कि, अ, किसी विलायक में घुली हुई है और ये है गैस और गैस अवस्था में सतह पर उपस्थित गैस जो कि दोनों इक्विलिब्रियम में रहती है। यही हेनरी का नियम है। और इसकी साम्यावस्था पर गैस की जो मात्रा, कौन सी मात्रा जो विलायक में घुली हुई है, वो सतह पर उपस्थित गैस के ताप के समानुपाती होती है। यदि विलायक होता है वो उसमें एक या एक से अधिक गैसें घुली हुई हैं तो प्रत्येक गैस में घुली हुई मात्रा, उस गैस की आंशिक दाब के समानुपाती होता है। इसे हम मैथमेटिकली फॉर्म में m proportional P, जब प्रोपोर्शनल का साइन हटाता है एक कांस्टेंट आता है जिसे हम कहते हैं हेनरी कांस्टेंट। M क्या है? M है विलायक के इकाई आयतन में घुली हुई गैस की मात्रा, P है उस गैस का दाब और K स्थिरांक है जिसे हेनरी नियम स्थिरांक कहा जाता है। अब आगे कहा कि यदि जो ये हेनरी का नियम है वो हेनरी का नियम सही है तो हम अगर साम्यावस्था पे ताप और विलेयता के बीच में ग्राफ प्लॉट करते हैं तो जो ग्राफ है वो एक स्ट्रेट लाइन आनी चाहिए। आदर्श गैस इक्वेशन के अनुसार PV is equal to N R T, N क्या है? M upon W। तो हम यहाँ से इसकी वी की वैल्यू निकालेंगे। वी क्या है? कांस्टेंट है। यदि कब? जब ताप स्थिर हो तो एम, पी, आर और डब्ल्यू ये सभी भी एक कांस्टेंट है। हेनरी के नियम को हम निम्न प्रकार भी परिभाषित कर सकते हैं। किस तरह से परिभाषित करते हैं कि दिए गए तापमान पर किसी विलायक की निश्चित मात्रा में घुली हुई गैस का आयतन दाब पर निर्भर नहीं करता है। तो इस कथन की सत्यता के पक्ष में हमने विभिन्न टेम्परेचर पर दाब पर कार्बन डाइऑक्साइड की जल की विलेयता यहाँ पे हमने दे रखी है, प्रेजेंट कर रखी है। हेनरी का नियम कहता है कि किसी गैस की विलेयता उसके आंशिक दाब के समानुपाती होता है। इस कथन की पुष्टि इस तरह होती है कि जब कार्बोनेटिकली शीतल पेय अथवा सोडा वाटर की बोतल को खोला जाता है तो हमने देखा है बच्चों, जैसे ही हम खोलते हैं तो क्या होता है, जो गैस के बुलबुले होते हैं वो बाहर निकलते हैं और जब बॉटल बंद होती है तो कार्बन डाइऑक्साइड का जो आंशिक दाब होता है वो बहुत ज़्यादा होता है। अतः गैस की क्या होती है, विलेयता उच्च होती है और वह अधिक मात्रा में घुली रहती है। लेकिन जो ही हम बॉटल को खोलते हैं, बॉटल के अंदर, बोतल के भीतर वायु प्रवेश कर जाती है, जिससे कार्बन डाइऑक्साइड का जो आंशिक ताप है वो घट जाता है। उसके बाद क्या होता है, उसकी विलेयता कम हो जाती है और विलेयता कम होने से अतिरिक्त घुली हुई गैस होती है वो हमें बुलबुलों के रूप में बाहर निकलती हुई दिखाई देती है।
अब हेनरी के नियम का हम एक्सपेरिमेंटल वेरिफिकेशन करते हैं। वो किस तरह से करते हैं कि प्रयोगशाला में गैस की विलेयता ज्ञात करने के लिए बहुत सारे मेथड हैं। उनमें से किसी भी मेथड द्वारा एक निश्चित तापमान पर विलायक के एक निश्चित आयतन में भिन्न भिन्न दाब पर गैस की घुली हुई मात्रा नोट कर ली और फिर हमने m upon P का अनुपात हमने कैलकुलेट किया। तो हेनरी के जो नियम के अनुसार यह एक स्थिरांक होना चाहिए और प्रायोगिक त्रुटियों की सीमा में इनके मान लगभग समान ही आते हैं। अब हम बात करते हैं applications of Henry law, Henry नियम के अनु अनुप्रयोग। सबसे पहला है विलयनों को घुली हुई गैसों से मुक्त करना, to make the solution free from dissolve gases. इसका उपयोग करके हम किसी भी विलयन को उसमें घुली हुई गैस से मुक्त कर सकते हैं। कैसे मुक्त कर सकते हैं? एग्जाम्पल के द्वारा हम समझते हैं कि अमोनिया का एक जलीय विलयन है, इसमें हम नाइट्रोजन गैस को बुलबुलों के रूप में प्रवाहित करते हैं तो वह विलयन अमोनिया से मुक्त हो जाती है। अब मुक्त कैसे होती है कि जब नाइट्रोजन गैस का बुलबुला विलयन में होता है तो उस बुलबुले में गैस का आंशिक दाब शून्य होता है और उसके संपर्क में आने वाले विलयन में अमोनिया की विलेयता शून्य हो जाएगी और विलयन में घुली हुई अमोनिया भी नाइट्रोजन के बुलबुले के रूप में बाहर निकल जाएगी। तो इस प्रकार जो हमारा जो सॉल्यूशन है वो अमोनिया फ्री होता जाएगा। दूसरी एप्लीकेशन है कि श्वसन क्रिया में हेनरी के नियम का पालन होता है। किस तरह होता है कि श्वसन क्रिया हमारे एक रूटीन का प्रमुख अंग है, है ना, लक्षण है, जिसे हम ऑक्सीजन ग्रहण करते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड हम बाहर निकालते हैं। तो जो ये प्रोसेस है उस द्वारा वातावरण से हम लोग क्या करते हैं, एटमॉस्फेयर से हम लोग ऑक्सीजन ग्रहण करते हैं, जो विभिन्न जो जीवों में विभिन्न विधियों द्वारा कोशिकाओं में पहुँचती है। कोशिकाओं में विभिन्न ऑक्सीकरण क्रियाएँ संपन्न होती है और जिनमें ऊर्जा मुक्त होती है, जो विभिन्न जैविक कार्यों में प्रयुक्त होती है। साथ में कार्बन डाइऑक्साइड और जल बनता है। जो इस प्रकार श्वसन क्रिया के अंत में जीव क्या होता है, वो कार्बन डाइऑक्साइड और जल वाष्प को त्याग देते हैं। थर्ड इसकी एप्लीकेशन है केवल बाहरी श्वसन ही नहीं, शरीर के भीतर की कोशिश श्वसन भी हेनरी के नियम का पालन करते। तो बच्चों आज हमने पढ़ा है हेनरी के नियम और उसकी एप्लीकेशन। कल हम इसके आगे का चैप्टर की स्टडी करेंगे। Thank you.